अस्सलाम वालेकुम grade five my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं एक नया यूनिट जिसका नाम है Windows Accessories. तो चलिए देखते हैं कि Windows Accessories क्या होता है और आज हम इसका कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं। स्टूडेंट्स, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एक नया यूनिट जिसका नाम है Windows Accessories. पहले हम ये देख लेते हैं कि Windows Accessories होता क्या है। स्टूडेंट्स, हमें पता है कि विंडोज़ क्या है। विंडोज़ क्या है? विंडोज़ है एक ऑपरेटिंग सिस्टम, और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि यूज़र को कनेक्ट करता है Computer के साथ, ठीक है। तो विंडोज़ हमें कनेक्ट करता है हमारे Computer के साथ और हमें हेल्प करता है डिफरेंट टास्क को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, विंडोज़ में कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स होते हैं, उन स्पेशल प्रोग्राम्स को हम लोग कहते हैं एक्सेसरीज, ठीक है। अब Windows Accessories में किस किस्म के प्रोग्राम्स होते हैं पहले वो देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों को आम रूटीन में जो टास्क करने होते हैं Computer के ऊपर, जैसे कि हम लोग क्या-क्या यूजुअली करते हैं, टाइपिंग करते हैं, इसके अलावा पेंटिंग करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं, करते हैं ना। और स्टूडेंट्स इसी तरह से हम लोग वर्ड प्रोसेसिंग भी करते हैं। तो स्टूडेंट्स इस, इन सब कामों के लिए हमारे विंडोज़ में होते हैं कुछ प्रोग्राम्स, ठीक है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हम लोग कौन-कौन से प्रोग्राम्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। यहाँ देखिए बोर्ड की तरफ, हम लोग पढ़ेंगे Notepad के बारे में, वर्ड पैड के बारे में, कैलकुलेटर के बारे में पढ़ेंगे, स्टिकी नोट्स के बारे में पढ़ेंगे और स्निपिंग टूल के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, ये यूनिट आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Notepad के बारे में। तो चलिए देखते हैं Notepad क्या होता है और किस तरह से इसे यूज़ करते हैं। जी स्टूडेंट्स, अब हम देखने वाले हैं कि Notepad को हम लोग किस तरह से एक्सेस करेंगे। सबसे पहले देखिए कि हम लोगों ने किस तरह से एक्सेसरीज में जाना है। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम लोग जाएंगे स्टार्ट बटन पे। तो चलिए मेरे साथ कीजिए आप लोग भी। सबसे पहले हम लोगों ने क्लिक किया स्टार्ट बटन को और अब आप लोगों के पास ऑल प्रोग्राम्स आपको नजर आ रहे हैं, आ रहे हैं ना। तो स्टूडेंट्स, इन ऑल प्रोग्राम्स में हमारे पास एक ऑप्शन होती है एक्सेसरीज की। तो चलिए ज़रा इसे क्लिक करते हैं और जब हम लोगों ने एक्सेसरीज को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि अब हमारे पास एक नई ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई है, ठीक है। ड्रॉप डाउन का क्या मतलब है, इसकी सब लिस्ट है ये। Windows Accessories के आगे से सब प्रोग्राम्स हैं और उन प्रोग्राम्स में आप लोगों को क्या-क्या नजर आ रहा है जरा देखिए। हमें नजर आ रहा है यहाँ कैलकुलेटर, कमांड प्रॉम्प्ट, हमें पेंट नजर आ रहा है और हमें Notepad भी नजर आ रहा है। तो स्टूडेंट्स, ये सारे प्रोग्राम्स क्या हैं, ये हैं Windows Accessories, ठीक है। तो हम लोगों ने कौन सा प्रोग्राम खोलना है, हम लोगों ने सबसे पहले खोलना है Notepad को। तो चलिए मेरे साथ Notepad को open कीजिए।
जी स्टूडेंट्स, तो अब आप लोगों के पास जो नई विंडो अपीयर हुई है ये क्या है? ये है एक Notepad. तो चलिए सबसे पहले हम लोग Notepad के कंपोनेंट्स को देख लेते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो बार आप लोगों को सबसे ऊपर नजर आ रही है ये है टाइटल बार, और स्टूडेंट्स इसके ऊपर होता है आपकी फाइल का टाइटल और आपकी विंडो जो open हुई हुई है उसका टाइटल। हमारी विंडो कौन सी open हुई हुई है, कौन सा प्रोग्राम है ये जरा बताएं? Notepad है। तो आप लोग देखिए, आप लोगों को टाइटल बार में क्या नजर आ रहा है? अनटाइटल और Notepad लिखा हुआ नजर आ रहा है। अनटाइटल क्यों है? क्योंकि अभी तक हम लोगों ने अपनी इस फाइल को save नहीं किया। तो स्टूडेंट जब तक आप लोग किसी नाम से इसे save नहीं करेंगे इसका नाम क्या आएगा? अनटाइटल्ड आएगा। और स्टूडेंट्स उसके साथ Notepad लिखा हुआ है। Notepad यहाँ क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि हमारा जो प्रोग्राम open हुआ हुआ है वो Notepad है। अब स्टूडेंट्स जरा इस बार के राइट साइड पर देखिए, आप लोगों को तीन बटन्स नजर आ रहे हैं। जी स्टूडेंट्स, ये बटन्स क्या करते हैं? ये है मिनिमाइज का बटन, रीस्टोर का बटन और क्लोज का बटन। मुझे उम्मीद है कि आप सबको याद होगा कि ये तीनों बटन्स क्या करते हैं। याद है ना सबको? जी तो स्टूडेंट्स टाइटल बार से नीचे देखिए, आप लोगों को कुछ टैब्स नजर आ रहे हैं। जी स्टूडेंट्स, ये बटन्स या टैब्स ये क्या हैं? ये है मेन्यू बार, ठीक है, और ये सारे के सारे हैं मेन्यूज, यानी कि file menu, edit menu, format menu, view menu और हेल्प मेन्यू। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि फाइल मेन्यू में क्या होगा। स्टूडेंट्स फाइल मेन्यू में फाइल से रेलेवेंट जितनी भी चीजें हैं आप लोग इस मेन्यू में करते हैं। और एडिट मेन्यू में क्या होगा? एडिटिंग यानी कि अनडू, रीडू वगैरह आप लोग यहाँ पे करेंगे। और स्टूडेंट्स फॉर्मेट मेन्यू में फॉर्मेटिंग से रेलेवेंट चीजें होंगी। और उसी तरह से जो व्यू मेन्यू है वो आप लोगों को बताएगा कि आप लोगों का डॉक्यूमेंट किस किस तरह से आप लोग देख सकते हैं। और उसी तरह स्टूडेंट्स अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है Notepad से रेलेवेंट तो उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपको कहाँ मिलती है? हेल्प मेन्यू में मिलती है। स्टूडेंट्स सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि फाइल मेन्यू क्या है, तो चलिए देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो हम लोग अपने Notepad की मेन्यू बार को पढ़ रहे हैं और हम सबसे पहला मेन्यू पढ़ने वाले हैं यानी कि फाइल मेन्यू। तो ज़रा मेरे साथ इस फाइल मेन्यू को क्लिक कीजिए। जी स्टूडेंट्स, जब हम लोगों ने फाइल मेन्यू को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि डिफरेंट ऑप्शंस आ गई हैं आपके पास। न्यू का ऑप्शन है, open का ऑप्शन है, save है, save एज है और पेज सेटअप और print के ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग ये देखने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग एक नए डॉक्यूमेंट को क्रिएट करते हैं। तो देखिए मेरे साथ किस तरह से क्रिएट करेंगे। तो स्टूडेंट्स हम लोग करेंगे न्यू पर क्लिक, और जब हम लोगों ने इस ऑप्शन को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स एक ब्लैंक फाइल आपके पास क्रिएट हो जाएगी जिसके ऊपर आप कुछ भी टाइप कर सकेंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम लोग एक फाइल को save करते हैं। हम लोगों ने एक ब्लैंक फाइल क्रिएट की है ना, तो स्टूडेंट्स चलिए इसके ऊपर कुछ टेक्स्ट लिख लेते हैं।
चलिए मेरे साथ लिखिए, computer science is my favourite subject. ठीक है, तो स्टूडेंट्स यहाँ हम लोगों ने क्या टाइप किया है, हमने टाइप किया है computer science is my favourite subject. ठीक है, अब हम लोगों ने इस फाइल को करना है save. तो किस तरह से save करेंगे? सबसे पहले हम लोग जाएंगे फाइल मेन्यू में, और फाइल मेन्यू में आप लोगों को एक ऑप्शन नजर आ रही है save की। ठीक है, आप लोग देखिए स्टूडेंट्स यहाँ save के थोड़ा सा आगे राइट साइड पे आप लोगों को नजर आ रहा होगा कंट्रोल प्लस एस। ये कंट्रोल प्लस एस यहाँ क्यों लिखा हुआ है? ये है save करने के लिए इस्तेमाल होने वाली एक शॉर्ट की। अगर आप लोग फाइल मेन्यू में जाकर इसे save ऑप्शन को क्लिक नहीं करना चाहते तो स्टूडेंट्स हम लोग अपने कीबोर्ड के जरिए कंट्रोल प्लस एस को प्रेस करेंगे तो क्या होगा, तो भी हम लोग इस फाइल को save कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए जरा save ऑप्शन को क्लिक करें। जी, तो स्टूडेंट save ऑप्शन को जब हम लोगों ने क्लिक किया है तो आपके पास एक नया डायलॉग बॉक्स अपीयर हुआ है। ठीक है, ये डायलॉग बॉक्स क्या कह रहा है? ये है डायलॉग बॉक्स save का। ठीक है, हम लोगों ने सबसे पहले क्या करनी है, आप लोगों को बॉटम में नजर आ रहा होगा एक टेक्स्ट बॉक्स जिसके साथ फाइल नेम लिखा हुआ है। तो स्टूडेंट्स इस टेक्स्ट बॉक्स में हम लोगों ने इस फाइल का नाम देना है। हम लोग इसे कहते हैं my document. ठीक है, और स्टूडेंट्स आप लोगों को दो ऑप्शंस नजर आ रही हैं, बिल्कुल बॉटम में राइट साइड पे देखिए, एक ऑप्शन है कैंसिल का और सेकंड ऑप्शन है save का ऑप्शन है। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग इस डॉक्यूमेंट को save करना चाहते हैं तो हम लोग कौन सा बटन क्लिक करेंगे? हम क्लिक करेंगे save बटन को। और अगर आप लोग इसे कैंसिल करना चाहते हैं, यानी कि आप लोग इस डॉक्यूमेंट को save नहीं करना चाहते अपने Computer में, तो हम करेंगे कैंसिल बटन को क्लिक। तो स्टूडेंट्स हम इसे save करते हैं और हम क्लिक करते हैं save बटन को। जी स्टूडेंट्स, तो हमारा डॉक्यूमेंट हो चुका है save. ठीक है, अब जरा आप लोग देखिए टाइटल बार में जहां आप लोगों को आपके फाइल का टाइटल नजर आता है। स्टूडेंट्स अब हमारा टाइटल क्या है? अब यहाँ पर टाइटल लिखा हुआ है my document. ठीक है, जहां पहले अनटाइटल्ड था अब वहां पर लिखा है my document, क्योंकि हम लोगों ने इस डॉक्यूमेंट को कर लिया है अब save. आगे देखिए, अब हम देखने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग पहले से सेव्ड डॉक्यूमेंट को open करते हैं अपने Notepad में। चलिए जरा मेरे साथ देखिए। तो स्टूडेंट्स Notepad को open कीजिए। अच्छा, अब हम लोगों ने जो पहले save किया था डॉक्यूमेंट स्टूडेंट्स, अब हमने उसे open करना है यहाँ। ठीक है, देखिए मेरे साथ हम किस तरह से करेंगे।
सबसे पहले जाएंगे फाइल मेन्यू में और फिर अब यहाँ से हम लोगों ने कौन से ऑप्शन को क्लिक करना है? अब हमने ऑप्शन क्लिक करना है open, ठीक है, कीजिए मेरे साथ। जब हम लोगों ने यहाँ से open को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स आप लोगों के पास एक नया डायलॉग बॉक्स अपीयर हुआ है, ठीक है। इस डायलॉग बॉक्स में आ रही हैं आपके Computer में मौजूद कुछ टेक्स्ट फाइल्स, ठीक है। अब इनमें से हम लोग कोई सी भी फाइल open कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मैं open करने वाली हूँ my document, जो कि हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले ही save की है। तो स्टूडेंट्स चलिए मेरे साथ कीजिए। यहाँ से हम लोगों ने सिलेक्ट किया है my document वाली फाइल को और अब आप लोगों को बॉटम में दो बटन्स नजर आ रहे होंगे, कैंसिल एंड open का बटन। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग इस फाइल को open करना चाहते हैं तो हम लोग कौन सा बटन क्लिक करेंगे? हम क्लिक करेंगे open को। कीजिए मेरे साथ। तो स्टूडेंट्स अब देखिए अपनी स्क्रीन पर आप लोगों को कौन सा डॉक्यूमेंट नजर आ रहा है? वही डॉक्यूमेंट जो कि हम लोगों ने कुछ देर पहले बनाया था और जिसे save किया था। हम लोगों ने इसे save किया था my document के नाम से और हम लोगों ने इसमें टेक्स्ट लिखा था computer science is my favourite subject. और स्टूडेंट्स आप लोग देखिए इस डॉक्यूमेंट पे सेम टेक्स्ट लिखा हुआ है ना? जी स्टूडेंट्स ये वही डॉक्यूमेंट है जो कि हम लोगों ने कुछ देर पहले क्रिएट किया था। आगे देखिए, हम अब Notepad से एग्जिट करने वाले हैं। चलिए देखिए मेरे साथ कि किस तरह से एग्जिट करते हैं। स्टूडेंट्स इसके दो तरीके हैं, या तो आप लोग फाइल मेन्यू में जाएंगे, फाइल मेन्यू में जाइए और स्टूडेंट्स यहाँ से हम लोग क्लिक करेंगे एग्जिट को, ठीक है। एग्जिट का ऑप्शन आप लोगों को नजर आ रहा है ना? जी स्टूडेंट्स, तो यहाँ से हम लोगों ने क्लिक करना है एग्जिट को और स्टूडेंट्स इसके बाद क्या होगा, ये प्रोग्राम एग्जिट हो गया, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट्स आप लोगों को एक और बात मैंने बताई थी, टाइटल बार में जो रेड कलर का क्रॉस का बटन होता है स्टूडेंट्स वो भी क्लोज करने के लिए यूज होता है। तो अगर आप लोग Notepad को क्लोज करना चाहते हैं आप लोग उस बटन के जरिए भी इसे क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे कि किस तरह से हम लोग एक फाइल को print करते हैं। तो चलिए मेरे साथ देखिए। सबसे पहले Notepad को open कर लीजिए और इसमें हम लोग कोई फाइल open कर लेते हैं। कीजिए मेरे साथ। जी स्टूडेंट्स, तो आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने फाइल को open कर लिया है, ठीक है। अब हम लोग इस डॉक्यूमेंट को print करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, फाइल मेन्यू में जाएंगे। फाइल मेन्यू में आप लोगों को एक ऑप्शन नजर आ रहा है print का ऑप्शन, ठीक है। हम लोगों ने इससे क्लिक करना है। आप लोग इस ऑप्शन को भी क्लिक कर सकते हैं और इसके अलावा आप लोग शॉर्ट की यूज कर सकते हैं, कौन सी, कंट्रोल प्लस पी। कंट्रोल और पी को जब हम लोग एक साथ प्रेस करेंगे स्टूडेंट्स तो इस तरीके से भी आप लोग इस डॉक्यूमेंट को print कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स जब हम लोगों ने print का ऑप्शन सिलेक्ट किया तो आप लोग देख सकते हैं कि एक नई विंडो आपके पास अपीयर हो गई है, ठीक है। इस डायलॉग बॉक्स में क्या-क्या ऑप्शंस हैं देखिए।
स्टूडेंट्स, आप लोग इसकी डिफरेंट कॉपीज भी बना सकते हैं। ज़रा ये ऑप्शन देखिए, आप लोगों को नज़र आ रही है नंबर ऑफ कॉपीज। अगर आप लोग इस डॉक्यूमेंट को सिर्फ एक ही बार print करना चाहते हैं तो डिफ़ॉल्ट नंबर वन होता है, हम लोग इसे वन ही रहने देंगे। लेकिन अगर आप लोग इसकी ज़्यादा कॉपीज print करना चाहते हैं तो हम लोग इस नंबर को बढ़ा भी सकते हैं। आपकी मर्जी है, जितनी आप लोगों को कॉपीज चाहिए आप लोग उतना नंबर यहाँ दे सकते हैं, यानी कि टू, थ्री, फोर, फाइव या जितनी भी आप लोग कॉपीज चाहते हैं। अब बॉटम में आप लोगों को स्टूडेंट्स तीन ऑप्शंस नज़र आ रही हैं। print की ऑप्शन नज़र आ रही है, कैंसिल की और अप्लाई की ऑप्शन नज़र आ रही है। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम लोग करेंगे अप्लाई, कीजिए मेरे साथ। तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने अप्लाई कर लिया है। अब अप्लाई पर क्लिक करने के बाद हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग के लिए रेडी है और जो कमांड्स हम लोगों ने दी हैं उन्हीं कमांड्स के मुताबिक प्रिंटिंग होगी। तो स्टूडेंट्स चलिए print का बटन क्लिक करें। जी स्टूडेंट्स, तो अब अगर आप लोगों का Computer आपके प्रिंटर के साथ कनेक्टेड होगा तो ये क्या होगा, इस ऑप्शन से अब आप लोगों का डॉक्यूमेंट पेपर पर print हो जाएगा, सिर्फ उसी सूरत में अगर आप लोगों का Computer आपके प्रिंटर के साथ कनेक्टेड है। ठीक है, तो अगर आपका Computer आपके प्रिंटर के साथ कनेक्टेड है स्टूडेंट्स, तो इस बताए गए तरीके से आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स के प्रिंट्स पेपर्स पर ले सकते हैं। स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर इतना ही था। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे एडिट मेन्यू के बारे में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।